आज के दिन India में 100 लाख करोड़ के ऊपर की एफडी है। अकेले महाराष्ट्र महाराष्ट्र में 25 लाख करोड़ के ऊपर की एफडी हो रखी है आप लोगों की। यानी कि India का आज के दिन सबसे इंपॉर्टेंट एसेट क्लास है Fixed deposit. पर वहां पे हमें क्या मिल रहा है हमें पता ही नहीं और हम ध्यान ही नहीं देते। तो आज के स्पेशल वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं top 5 FDs of India versus ये भी डिस्कस करूंगा कि आज के दिन आपकी जहां पे एफडी है उसके वर्सेस में आपको कितना एडिशनल रिटर्न मिल सकता है। वैसे मैं आपको हिंट दे देता हूं, 25-30% से ऊपर के एडिशनल रिटर्न आपको मिल सकते हैं अगर आप बेस्ट एफडी की तरफ जाते हो तो। तो काफी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। This video is supported by Stable Money. चलिए शुरू करते हैं। आगे मैं स्टेबल मनी के बारे में भी डिस्कस करूंगा, काफी इंपॉर्टेंट हेल्प आपको वहां पे भी मिल जाएगी। तो चलिए सीधे मुद्दे पे और India की टॉप 5 FDs को कंपेयर कर लेते हैं और स्टडी कर लेते हैं। आपकी इसके लिए मैंने सबसे पहले एफडी का नाम प्रेजेंट किया है, फिर प्रेजेंट किया है कि उसे क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है जनरल कैटेगरी को, फिर क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है सीनियर सिटीजन को, और कौन सा है बेस्ट टेन्योर। ये सारी स्टडी करके एकदम कंक्लूजन के वे में आपके सामने मैं प्रेजेंट करूंगा। बाद में India की जो टॉप FDs जहां पे पड़ी है एसबीआई, एचडीएफसी, आईसीआईसीआई बैंक, वहां पे रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या मिल रहा है, वहां पे करना वर्सेस जो India की टॉप 5 FDs है इनके बीच में कितना इंटरेस्ट का कंपैरिजन होता है और कितना आप एडिशनल कमा सकते हो, सारे के सारे पॉइंटर्स को डिटेल में कंपेयर करते जाएंगे। पर सबसे पहले नाम से शुरुआत करते हैं। बेस्ट एफडी में सबसे पहले नाम आता है सूर्योदय small finance bank का, जिसमें जनरल कैटेगरी में 8.65%, सीनियर सिटीजन को 9.10% मिलेगा और बेस्ट टेन्योर हो जाता है 2 इयर्स एंड 2 डेज। सेकेंड नाम आता है आपके सामने उत्कर्ष small finance bank, जहां पे आपको जनरल कैटेगरी में 8.5% और सीनियर सिटीजन में 9.10% अगेन मिलता है। मतलब बेस्ट टेन्योर यहां पे आपके सामने निकल के आता है 2 इयर्स का। नेक्स्ट आपके सामने आता है नाम जिसका नाम है शिवालिक small finance bank, जहां पे 8.55% general category, 9.05% senior citizen and finally आपका टेन्योर रहता है 1 ईयर 6 मंथ्स का, जो बेस्ट टेन्योर हो जाता है हाईएस्ट रेट ऑफ इंटरेस्ट के लिए। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो हमारे सामने नाम आता है इक्विटास small finance bank का, जनरल कैटेगरी 8.5%, सीनियर सिटीजन 9%, बेस्ट टेन्योर होता है 1 year 2 months and 19 days. Finally fifth number पे आपका नाम आता है उज्जीवन small finance bank, जहां पे जनरल कैटेगरी में 8.45%, सीनियर सिटीजन में 8.95% और बेस्ट टेन्योर निकल के आता है 1 ईयर का। अब इसको हम कंपेयर कर लेते हैं कि एचडीएफसी, आईसीआईसीआई और एसबीआई में क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट है। आप यहां पे चेकआउट कर सकते हैं, मैंने तीनों रेट ऑफ इंटरेस्ट आपके सामने प्रेजेंट कर दी है। एसबीआई में है 7.1%, एचडीएफसी में है 7.25% और आईसीआईसीआई में है 7.2% का। मतलब आप देख सकते हो कि कितना डिफरेंस है परसेंटेज वाइज में। पर कई बार हमें क्या लगता है, 1.5% ही तो एडिशनल मिल रहा है हमें सूर्योदय small finance bank में या उत्कर्ष small finance bank में, 1.5% के एडिशनल रिटर्न से हमें क्या फर्क पड़ता है, क्या और कितना फर्क पड़ता है। आ जाओ मैं डिटेल कैलकुलेशन के साथ आपको समझाता हूं। बाद में आप मेरे को रिस्क का फैक्टर और कुछ क्वेश्चंस भी पूछोगे, सारे क्वेश्चंस को मैं डिटेल में इस वीडियो में अपने आप कवर करने वाला हूं, तो एंड तक इस वीडियो को देखना मत भूलिएगा। ये आ जाइए आप कंप्लीट शीट में।
आज के दिन सपोज करते हैं आपने four lakh twenty five thousand की एफडी करा रखी है। मैंने ये four lakh twenty five thousand का फिगर क्यों रखा है? बिकॉज आज के दिन इंडिया का अगर हम पूरा एवरेज निकालते हैं तो हर एक हाउस होल्ड के पास एज पर रिपोर्टेड डेटा जो स्टैट्स में और न्यूज चैनल्स पे रिपोर्ट हुआ है, फोर लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड की एवरेज में एफडी अवेलेबल है। एवरेज एफडी का अमाउंट ये निकल के आता है। रेट ऑफ इंटरेस्ट सपोज करते हैं आपको 7.1% मिल रहा है बिकॉज आपने इंडिया की टॉप बैंक में करवा रखा है, वर्सेस जो हमने यहां की एक्चुअल टॉप एफडी की बात करें वहां पे आपको 8.65% का रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है। नंबर ऑफ ईयर हमने 10 साल रख दिए। मेच्योरिटी में आपको 7.1% के साथ मिलेगा 8,59,000 वर्सेस अगर आपको 8.65% मिल रहा होगा रेट ऑफ इंटरेस्ट तो 10 लाख रुपए मिलेगा। इंटरेस्ट का अमाउंट आप कैलकुलेट कर सकते हो, रफली आपको one lakh forty one thousand and thirty four rupees additional मिलने वाला है। परसेंटेज वाइज अगर आप चेंज की बात करोगे 30% एडिशनल मिलेगा। और सोच के देखिएगा ये 30% के एडिशनल रिटर्न्स को आप छोड़ रहे हो जस्ट बिकॉज आपको लग रहा है कि नहीं नहीं मुझे तो बड़े नाम के साथ जाना है। अब आप समझ सकते हो कि कहां पे आपके लिए कितना इंपॉर्टेंट चीजें हो रही है। अब सपोज करते हैं आपकी एफडी ओवरऑल जो करा रखी है आपने चार लाख पच्चीस हजार नहीं पंद्रह लाख की करा रखी है और दोनों जगह पंद्रह लाख की एफडी रहती है, तो आप रिटर्न्स में चेक कर सकते हो रफली 5 लाख रुपए आप एडिशनल कमाते हो अगर आप अपनी FDs को प्रॉपरली प्लान कर देते हो। ये एक ऐसी एसेट क्लास है जो सबसे कम प्लान्ड होती है, पर प्लान कर लिया तो 5 लाख रुपए आप सेम एफडी पे कमा सकते हो विदाउट एनी रिस्क। जो अभी आपको रिस्क नहीं है उससे भी कैसे आपको मिटिगेट करना होता है मैं आपको बताऊंगा। विदाउट एनी एडिशनल रिस्क आप कमा पाओगे। आई होप आपके लिए काफी बेसिक्स क्लियर हुए होंगे। सबसे पहले आपके दिमाग में क्वेश्चन होगा कि सपोज करते हैं मुझे सूर्योदय small finance bank की एफडी करवानी, मैं कहां से कराऊं? यहां पे आपके लिए एक अमेजिंग प्लेटफॉर्म आता है जिसे मैं पर्सनली भी यूज करता हूं, नाम है स्टेबल मनी। यहां पे आपको 200 से ऊपर FDs मिल जाएगी जिसे आप प्रॉपरली कंपेयर कर सकते हो और अपने लिए बेस्ट एफडी को चूज कर सकते हो। सारा प्रोसेस ऑनलाइन हो जाएगा, वो भी सिर्फ 3 मिनट के अंदर अंदर आप घर बैठे अपनी एफडी को ओपन कर पाओगे स्टेबल मनी पे। कोई भी फिजिकल डॉक्यूमेंटेशन की या फिर ब्रांच विजिट करने की आपको जरूरत नहीं होती, सारा प्रोसेस ऑनलाइन है। पर इसका मतलब ये नहीं कि अगर आप ब्रांच में चले गए जस्ट टू क्रॉस वेरीफाई कि क्या मेरी एफडी हो रखी है, क्या मेरे डॉक्यूमेंट्स प्रॉपर है, तो आपको डॉक्यूमेंट्स नहीं मिलेंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपने ऑनलाइन सारा प्रोसेस कराए, घर बैठे कराए, पर आपकी किसी दिन इच्छा हुई कि चलो मुझे अपनी एफडी में कुछ चेंज करना है, अपडेट करना है या सिर्फ इंफॉर्मेशन लेनी है और आप बैंक में चले गए, वहां पे आपको प्रॉपर अपनी एफडी की डिटेल्स भी सारी मिल जाएगी। और मेरे पास आपके लिए एडिशनल ऑफर भी है। अगर आप अपनी एफडी ओपन करते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट पे दे रखा है, उसी लिंक को यूज करते हुए तो पहले 500 यूजर्स को 200 रुपए का एडिशनल कैशबैक भी मिलेगा स्टेबल मनी की तरफ से। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट पे मिल जाएगा, वहां पे जाके एटलीस्ट आप अपना अकाउंट ओपन करके स्टडी कर सकते हो 200 से ऊपर FDs और अपने लिए सारी चीजों को आराम से सॉर्ट कर पाएंगे। Next and final question, Anant suppose करते हैं मैंने small finance bank में एफडी करा ली, मेरी रिस्क भी तो हो गई, एसबीआई, एचडीएफसी, आईसीआईसीआई में मेरी कोई रिस्क थोड़ा ना है बैंक से रिलेटेड, पर small finance bank में तो मेरी रिस्क भी हो सकती है। ये मुझे पता है आप में से काफी लोगों के दिमाग में क्वेश्चन आएगा।
इस क्वेश्चन का आंसर होता है डीआईसीजीसी इंश्योरेंस। मतलब आपकी जो भी एफडी होती है वो एक पर्टिकुलर अमाउंट तक इंश्योर्ड रहती है, चाहे आपने कहीं पे भी करवाई हो। सबसे पहले इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं डीआईसीजीसी इंश्योरेंस के बारे में आपके लिए कवर कर देता हूं। पहला, एनबीएफसी की FDs पे वो अप्लाई नहीं होती है, पर small finance bank की सारी FDs को आपको डीआईसीजीसी का इंश्योरेंस मिल जाता है। यहां पे आपका टोटल अमाउंट जितना सिक्योर होता है वो होता है 5 लाख का। पर एक पॉइंट का ध्यान रखिएगा, 5 लाख के अमाउंट में आपका एफडी का अमाउंट प्लस इंटरेस्ट का अमाउंट दोनों को मिला के आपका 5 लाख तक का अमाउंट यहां पे सिक्योर्ड रहता है। एक बैंक में आपके जितने भी अकाउंट हो, चाहे करंट अकाउंट हो, सेविंग बैंक अकाउंट हो, एफडी अकाउंट हो, सारे कॉर्पस को मिलाया जाता है और फाइनली आपको 5 लाख रुपए की सिक्योरिटी मिली जाती है इस इंश्योरेंस के अगेंस्ट में। पर सपोज करते हैं आपकी 5 लाख रुपए की एफडी है एक small finance bank में, अगली आपकी 5 लाख रुपए तक की एफडी है, मतलब एफडी आप यूजुअली 4 लाख की करोगे ताकि इंटरेस्ट आपका 5 लाख के नीचे नीचे का रहे, वो है आपकी दूसरी में, फिर आपकी तीसरी में है। अगर आपने इसे मल्टीपल अकाउंट्स में, मल्टीपल बैंक्स में अपने पैसे को डिस्ट्रीब्यूट कर रखा है, हर एक जगह आपको सेपरेट 5-5 लाख रुपए तक का इंश्योरेंस मिलेगा डीआईसीजीसी की तरफ से। और यही होती है ट्रिक और प्लानिंग जिसकी मदद से इवन अगर आपके पास 15 लाख रुपए या 20 लाख रुपए है, आप उसे डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हो अलग-अलग नाम पे या फिर अलग-अलग बैंक अकाउंट में, और आपको इंश्योरेंस भी मिल जाएगा, सेफ्टी भी मिल गई और कहीं कोई दिक्कत भी नहीं आएगी। 5 लाख रुपए पर बैंक ये लिमिट होती है एक नाम के लिए, इस चीज का आपको ध्यान रखना है। I hope मैंने आपके लिए काफी सारे पॉइंटर्स को क्लियर कर दिया है और किस तरीके से India की बेस्ट FDs को चूज करते हुए आप एडिशनल इंटरेस्ट कमा सकते हो वो भी शेयर कर दिया है। अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करे बिना मत जाइएगा। क्या आपने अभी तक small finance bank में कोई एफडी करवा रखी है? अपने व्यू को कमेंट में करके डाल दीजिएगा। और अगर अभी भी आपको small finance bank की एफडी के रिलेटेड कोई डर है, शंका है, दुविधा है तो कमेंट करिए, मैं सारे आपकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की कमेंट्स में कोशिश करूंगा। एटलीस्ट जब ये वीडियो लाइव जाता है इसके अगले एक घंटे तक मैं एक्टिव रहूंगा और आपकी क्वेरीज को सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। तो कमेंट में जाके आप अपनी क्वेरी को पंच आउट कर सकते हैं। स्टेबल मनी को चेकआउट करा है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगा। Happy learning and I will see you very soon.